YouTube channel बनाना जितना easy है, उसको delete करना उससे भी आसान है, इसके लिए कुछ easy step को follow करना होता है, तो चलिए मैं आप लोगो को दिखा देता हूँ तो सबसे पहले किसी भी एक browser को open कर लेना है और आपका जो Gmail ID से आपका जो YouTube में login होता है, उसको login कर लेना है उसके बाद सिर्फ इस icon के उपर click करके यहाँ पर जो YouTube studio है, इसके अंदर जाना होगा आप लोगो को तो सबसे पहले आप लोगो को mobile में Google Chrome browser को open कर लेना है, open करने के बाद इस tree dot के उपर click करके आप लोगो को desktop site इसके उपर tick कर देना है and then आपके उपन करना YouTube and यहाँ पर आपका जो Gmail ID है वो login होना चाहिए, जिस ID का आप channel relate करना चाहते हो, उसके बाद इस corner पर लोगो को click करना है and यहाँ पर जो YouTube studio है उसके उपर click कर देना है यह वाला जब page open हो जाएगा उसके बाद आप लोगो setting के उपर जाना होगा setting के उपर आने के बाद यहाँ पर channel है, इसके उपर click करना होगा यहाँ पर advanced setting के उपर जाना होगा, उसके बाद थोरा सा नीचे आने के बाद delete और hide channel इसके उपर click करना होगा तो और एक नया tab open हो जाएगा, यहाँ पर पस्वाप का password डाल के इसको login कर लेना है उसके बाद आप लोग को नीचे आना है, नीचे आप लोग यहाँ पर setting का option देख सेकते, setting के उपर आप लोग को click करना होगा and then channel के उपर click करना है, उसके बाद जो advanced setting इसके उपर आप लोग को click कर देना है उसके बाद थोरा सा नीचे आना है नीचे आने के बाद यहाँ पर delete और hide channel का option है इसको पर click कर देना है तो यहाँ पर आपको आपका जो password है Gmail ID का उसको डालना है तो यहाँ पर मैं login हो चुका हूँ उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते I want to hide my channel और I want to permanently delete my content तो नीचे वाला जो option है इसको पर आप लोगो click करना है आप permanently delete करना चाहते हो तो इस option पर आप लोगो click करना होगा और यह जी option है इसको आप लोगो click कर देना है तो सारा जितने भी details से सब कुछ delete हो जाएगा उसके बाद आपको सीव यह पर delete my content के उपर click करना होगा और यहापर आपको सीव आपका जो gmail id है इसको सीव आपको copy कर लेना यहाँ से और यहापर आपको paste कर देना है और उसके बाद delete my content के उपर click करना है तो यहापर आप लोग देख सकते हैं आपको यूट्यूब चैनेल है वो डिलेट हो चुका है तो आईडी जो है लॉग इन हो चुका है यहापर दो अप्शन दिया गए है I want to hide my channel और दूसरा अप्शन है I want to permanently delete my content आप लोगो को नीचे वाला जो अप्शन है इसको उपर क्लिक करना है and then यहापर जो टिक का पेस्ट कर देना है पेस्ट करन के बाद यहापर delete my content के उपर क्लिक कर देना है तो आपका जो चैनल है वो डिलेट हो चुका है तो गाईज जो प्रोसेस था बहुत ही इजी था बहुत ही सिंपल था तो आप लोगो वीडियो पसंद आए तो जरू वीडियो को लाइक कर और एक अच्छा सा comment कर दीजिए और आप चैनल पर नए तो जरू चैनल को सब्सक्राइब करके बेल अकट भी क्लिक कर दीजिए ऐसे हर्दी नए technology related वीडियो को देखने के लिए